हेलो एवरिबरी इस चैनल में आप सभी को हार्टीक श्वागत है एक नए प्रोडर्क रिब्यू के साथ मैचिंग चान नमस्ते सलाम अलेकम तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं आज के नए प्रोडर्क रिव्यू तो आज मैं आपके सामने लेकर हाषी हुआ हो यह टाबर्पर्डर्ट्र्डर्ट्ट्रडर्रडर्दर्फ यह एकदम नए प्रोडर्रडर्च नहीं है मेरे चैनल में पहले मैंने ये डाबर का हानी मैंने पूरा क्रिव्यू कर चुका हूँ ये देखिए मैंने पूरा कम्प्लीट भी कर लिया ये पानी है अभी मैं ये वाश करके मैं ये बोटल यूज करूँगा अपने जस लाइक किचेन हुआ तो मैंने पिछले वीडियो में, प्रिवियस वीडियो में मैंने दिखाया था कैसे ये डाबर हानी को पैचानना परेगा कोई भी हानी ये डाबर हानी नहीं कोई भी हानी कैसे पैचानना परेगा how to identify that the honey is the pure मैंने दिखाया तो अभी आप कहेंगे तो इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ इस वीडियो में मैं आपको डिखाऊंगा यह 500 ग्राम का जो हानी है इसका दाम 170 रुपीज YES इसका दाम 170 रुपीज और इसका जो मैंने पहले दाम बताया मैं देखकर आपको बताता हूँ देखिए ये 300 ग्राम का है ये देखिए 110 रूपीज ये 106 रूपीज से मुझे only 4 रूपीज मुझे सेब हुआ 300 ग्राम और इसमें 20 बर्षन एक्स्ट्रा था क्योंकि इसका actual 20 बर्षन अगर एक्स्ट्रा होते तो 250 ग्राम प्लास 50 ग्राम टोटल 300 ग्राम का है 110 रूपीज अभी ये 500 ग्राम का दाम है only 170 रूपीज वो भी मैं आपको पूरा बिल देखे मैं आपको दिखाऊंगा वही में रिवियू मैं आपको दूंगा कैसे हुआ मैं आपको बिल्द दिखाता हूँ देखिए ये जो है देखिए ठीक से देखिए डाबर हानी देखिए ये मैं बिल्द दिखाता हूँ देखिए डाबर हानी वरण कोणिटी टू ट्वेंटी रूपी ठेखिये बिल्द टूंटी रूपि से लेकिन ये 170 रूपी से मुझे मिला अभी कैसे मिला हम आपको बोलेंगे इसको डाबबिला देखिए आप इक कंटम साइब में में एक इंटिया गेट का मास्ट राइस गी में रख चुका हूँ आपने गेस आपका जो गेस के आपका जो अंदास लगा जो ठीक है इसके साथ ये फ्री है देखी ये लिखा है फ्री 50 रुपीस तो आपको अभी 170 रुपीस कैसे है मैं आपको कहूंगा ये खोल कर दिखाऊंगा ये फ्री वाला चीज ठीक है कि नहीं ये फ्री वाला चीज है ये ठीक है कि नहीं अच्छा है कि वो भी मैं आपको सब खूल कर दिखाऊंगा ये खूल कर दिखाऊंगा तो मैं आपको कैसे ये 170 रुपीस आया देखिए पहले तो इसका दाम 220 रुपीस आया ठीक है आपको क्लिर कर दो कहाता हो देखिए ये डाबर है जब हानी है ये 500 ग्राम का दाम है 230 रुपीस ओके देखिए इसका प्राइस से देखिए आपको यूए कन शीड करें प्राइस वाइट प्राइस इपनल में लिखा ही यerहलो क्लार में चरवा तो इसक यूइंद करके बनाए है और ये डप Impton Music नहीं है क्योंकि इसका नीचे देखी ये डाबर लिखा हुआ है मैंने देख कर यह आया और इसका इसका नीचे भी डाबर वनी यह पीवर petites ब्लॉक में लिखा है और देखिए ये ग्लास में सेमी है ये कोई डूपिकल नहीं नहीं है देखिए ऊपर में भी डूपिकल बूपिकल नहीं है ज्युशादा दे दिया और डूपिकल आया तो यह से कोई डारने का चीज नहीं है अगर कोई दुकानदा दुप्लिकेट बेचे तो आप करेता जो आइन है करेता शुरुखा जो कंजुमर फोरॉम है उसमें आप कॉंप्लेंट करें तो इसका एगेंस में कोई गोबर्मेंन स्टेप लेगा तो इसका डूबी एटेना कर्णने नअचानस है तो मैं आपको एकरें करता हूँ रशिय.. इतर.. इतर छेजेव का बेश स्ट लीक और हमने आप कोईस में बताया है कि अि-ने और हमंने कि तूटेंट 50 रूपीज इसका दाम है 50 रूपीज इसका 50 रूपीज दाम है तो 50 रूपीज दाम से अभी मुझे 220 से अगर मैनस कर दो 50 रूपीज to 170 रूपीज देख respects 170 रूपीज में ये जो 500 ग्राम हनी मैंने लिया ये तो पतंजली और मार्केट में जितना भी सारे honey हैं बहुत ही अच्छा अच्छा जो honey है उससे भी यह सस्ता आया क्योंकि अगर मैं इंडिया गेट पर्चेस करता तो इसका दाम तो 50 उपीज तो होता ही कि इंडिया गेट का दाम बहुत जादा है और इंडिया गेट का देखिए इसमें और भी लिखाए है इसमें नाट फोर सेल फ्री विट डाबर हाने 500 ग्राम बासमाती चाल मैं आपको कोल कर दिखाऊंगा यह पासमाती और इंडिया गेट जो भी बराबरा शोपिंग मॉल है जैसे की जैसलाइक है मोर बीक बजार जियो हमार सब में इंडिया गेट बासमाती लाइस बिखते हैं यह सील होता है और यह बहुत ही प्युक्त चलाही है और पूरा शिल कि या हुआ है इसमें लिखए है पूरा प्यूर यह प्योरी है, मैं आपी नहीं खुलूँगा, क्योंकि ये वीडियो अन्बोक्स करने के लिए नहीं है, मैंने अलड़ी प्यूज वीडियो में सब को खोल कर दिखा दिया, और देखी इसका 500 ग्राम है, ये मैंने अलड़ी सब टेस्ट करके मैंने आपको दिखा दिया आप इसले वीडियो में, आप चाहे तो देख सकते हैं, 100% purity गरेंटी है, 500 ग्राम का 170 रुपीसी बहुती सस्ता है, इसलिए मैंने जट कर मैंने ये पर्चेस कर लिया, अभी मैं इंडिया गेट कैसा है, ठीक दे रहा है की नहीं, नहीं तीक दे रहे, मैं आपको, खोल कर मैं आपको, दिखा देदा हूँ, अभी, मैं एक नाइफ, इसमें काट लूँगा, दीखिये, मैं काट लूँगा, अगर ठीक हुआ तो ये सस्ताई होगा, यह थोड़ा सा गंध है देखिए यह चो चावल है बासमती चावल यह आतुप चावल है रोचावल है यह बॉइल चावल नहीं है यह एकदम रोचावल है थोड़ा सा गंध है थोड़ा सा स्मेल है थोड़ा सा चावल का जो स्मेल होता है थोड़ा सा स्मेल है चावल तो अच्छा ही है यह देखिए तो इसका किलोग्राम है 100 रुपीस किलोग्रम आप अगर यह सेम चावल जो पंजब जिसका नाम है आप किसी किसी दुका में आप अगर राइस सेलर हो तो आप को पता होगा और आप अगर मरकेर से चावल खरीटते हैं बासमति चावल तो एक पंजब पंजब मालाईकरी बासमति राइस होता है जिसका सुगन बहुत ही अच्छा होता है और उसका किलोग्रम प्राइस है 100 से लेकर 115 तक 115 तक और उसका चावल बहुत ही अच्छा है और लूज बिगता है पूरा बस्ता में आता है जो जूट का बस्ता है है जुटकापसता में आता है और इसका दब क्यो प्राइस है एकरोडिंग तू इंडियानIDE क्स यह पूरा पैकेश में यह सेल कर रहा है सेल करने के लिए यह क्या होता है इसका प्राइस बहुत सादा होता है कि इस नंदर बहुत款 टैक्स पादर आलो यह कि इस इसलिए ब्रैंडिंग करने ले के लिए इंडियन गॉवर्मेंट इसके उपर टैक्स जादा लगाता है जादा आरोप करता है इसके उपर टैक्स और जो लूज भीकता है जो बस्ता में आता है जूट का बस्ता जो थैला होता है बड़ा बड़ा 50 किलोग्रम और 25 किलोग्रम होता है जो प्लास्टिक का बसता होता है उसके ऊपर टेक्स कन पड़ता है अगर उसमें कोई ब्रैंडिंग ना किया हो तो अभी मैं इसको साइड में राग जाता हूँ और अभी मैं तो इसका प्रोड़क्ट रिव्यू कर रहा हूँ थोरा सा इसका कुछ-कुछ मैं बोल दूँ इसका ग्राम है 500 ग्राम इसका प्राइस है एक्शुली प्रिंटेट प्राइस है 230 रुपीश अलकान हर्ट सी यह पैक क्या हुआ है 6-11-2021 में और एक्श पैरी है 6-5-2023 में यह डाबर हानी है और वर्ल्स नंबर वन हानी फ्री इंडिया गेट राइस गोत रुपीश 50 डाबर और यह पुरा वेजिटेरियन है पुरा वेजिटेबल वेजिटेरियन है है यह स्कार और अलर्ट लेज़िटेरियन हांडडर करिया और 500 ग्राम और जो पीरोटी गारेंटी है इसकांदर सील है वह सील के अंदर एक दम लिखा दिया है तो लिख यह ग्यारंटेट प्योड़ी है अच्छा है है जो भी कमदाम वालवा कमदाम वाला जो पतंजली का ह है वो मत खर दे और एक अनी कंपनी है जो जंडू का हानी उसमें भी भूसा एक लोगो लोगो उधर में रख दिया है पुरा है कार्ट बोर्ड में लिखता है एक धम प्योर सब तो प्योड शेल करने में बहुत सारा कम्पनी प्योड लिखता है और प्योड में डाबर मैं कहूंगा ठीकी है और एक है जन्टू वो भी ठीकी है यह प्योड में बहुत ही यह पॉपुलर कम्पनी और इस तुक्स पर के दिखाता हूँ इसमें लिखा दिया है इस नहीं टेस्ट किया जाए इसमें कोई अडलटरेशन नहीं है और LC-MS टेस्टेट पर ASMR नोडिक्स सीरप अडलटरेशन और एक लिखा है LC-MS-MS टेस्टेट पर अन्टिवायतिक रेसिदियूस इसका नाम उस लोगों ने दिया त्रिपल पियूर्टी कर दिया क्योंकि तीन बार इसका पियूर्टी चेक किया हुआ है जो एंटिवायतिक रेसिदियूस एक बार इसमें कोई सीराप और कोई ऐसे कोई सुगर नहीं है यह भी टेस्टेट को क्या हुआ है और यह इसमें सुगर नहीं है यह तो टेस्टेट क्या हो गाई होगा और इसमें कभी भी नहीं लिखा जो डाइबेटिक पेशेंट है उसको मत खाए यह कोई इसमें लिखा नहीं है हम हनी नस्चुरली कॉंटेस्ट ने इसमें इसमें ये कि सी में भी नहीव लिखा है खी डाइबेटेस पेशेंट मत कई है Cat Simple मैने देखा जो पतअब जली का जो हनी है उसमें लिखा हुआ हुआ है मेरा पास एक पतंजली का हानी है मैं अगर सामने वाला है तो मैं आपको दिखा देखा हूँ दिखी यह पतंजली का सामने वाला दिखा है एक इसमें लिखा है यह भी 500 ग्राम का 135 रुपीज से बहुत साल पुराना है 2018 में है अभी तो बहुत असका दाम तो बहुत बढ़ चुका है लेकिन इसमें लिखा है और क्या होता है जो यह पतंजली का जो है यह पेट इसका जो कॉंटेनर है यह पेट कॉंटेनर है जो पेट शरीर के लिए अच्छा नहीं है और थोड़ा से जो राशानिक विक्रिया होता है वो यह पेट पटल से होता है यू कांटेनर में पानी डाल कर रखा है यह मैं रियूस करूंगा और जो ग्लास का है यह ग्लास का तो एक दम कोई प्रॉब्लम नहीं है रियूस करने के लिए किचिन वायर में यह थोड़ा सा कुई मसला वसला कुछ भी इसमें रख सकता हो और ये रियूस अबल है और इस में कोई अच्छा ब्रैंड का जो एक कोई भी अच्छा ब्रेंट है वो बहुत सारा बहुत कुछ मेंटेन करता है आपको देखकर पता चलेगा यह ब्रेंट अच्छा है क्योंकि यह जो डाबर हनी है और एक जहन्डू हनी है कोई भी हनी जो manufacturing company है आपको कैसे पता चले वो हनी जो company है वो अच्छा company है वो आपको ऐसे करकर देखकर पता लगाना परेगा वो honey manufacturing को जो honey container है हुआ अभिश इस तो must be made from the glass यह glass से बना हुआ है यह maintain करना परेगा तब ही आपको पता चलेगा हाँ honey company बहुत ही अच्छा company है वो बहुत कुछ maintain कर रहा है और जो पतन जली का है और बहुत सारे ऐसे company मैंने देखा क्योंकि मैं product review करता हूँ इसलिए सब मुझे देखना परता है यह pit container है pit container में यह sale कर रहा है पैसा भी इसका बहुत बच रहा है क्योंकि इसका दाम 10 रुपए है इसका दाम अगर wholesale price में है 10 से 15 रुपए एक bottle का दाम है और इसका दाम कितना है एक से देर रुपए दाम है यह पूरा तो दाम जादा हुआ आप इसका खरीद रहे है पैसा देकर खरीद रहे है इसका दाम भी अभी 2018 में 500 ग्राम का 135 रुपए था और अभी 2020 चल रहा है 500 ग्राम का 170 रुपए वो भी अच्छा है यह गलाज भी बहुत ही अच्छा है अगर अभी मुझे नहीं पता इसका 500 ग्राम का दाम कितना है मैंने नहीं दिखा क्योंकि अभी यह purchase नहीं करता यह तोड़ा सा पतला और यह जो हनी है यह बहुत ही घना है और यह जो हनी दिखाया मैं यह खोल कर आपको नहीं दिखाऊंगा और यह जो भी पतला है यह आपको esos नहीं करांगा आद्वाइस नहीं करूंगा, I can't advise you to buy this product, इससे ये डाबर हनी 50 टाइम्स अच्छा है, 50 गुना अच्छा है, मैं आपको डाबर हनी पर्चस करने के लिए अद्वाइस करूंगा, आप अगर पैसा, थोड़ा सा पैसा ज्यादा दे, तो आपको जंडु हनी, आपको पर्चस कर करने को मिलेगा, जंडु हनी भी अच्छा ही है, और कभी भी जो जो बहुत सरा हनी का पर्चस कमपनी है, जो जिसमें पेट कांटेनर यूस कते है, no, never and don't buy this, जितना भी अच्छा कमपनी हो, जितना भी प्योर लिखा है, कभी भी मत खरी दिये, तो ये मैंने इस वीडियो म जिसमें बहुत सरा इ courtesy in-formation आपकों खाःest, इस ब्रिएंसर टरेनी के लिए मुझे बहुत साल लगा, मैं इसके उपर रीट कर्ता हू, इंटर ने देखते हैं, बहुत किताब पर उ धसके उपर पर experience, experience हू, मैं experience person हू, तो मैं आशार रखाँगा, ये वीडियो आपको बहु खमक्सक्रावी प्रूं लाओ कर दो दो झाल झाल झाल